শ্রবণে মুক্তি ইউটিউব চ্যানেলে আপনাকে স্বাগতম।
मंगलम, श्रवण मात्र से ही मंगल करने में समर्थ। ये कथा में इतनी शक्ति है और वो दिव्य कथा है। अंतःकरण को शोधित करके दृश्यमान जागतिक वस्तु पदार्थ से मन को हटा करके फिर जाके भगवत उपासना करेंगे, ये तो बहुत कठिन बात है। अगर कोई चाहे जो हम तो भजन होता नहीं, मन हमारा विषय में आसक्त है, दृश्यमान वस्तु पदार्थ अच्छा लगता है, विषय आवेशित चित्त वृत्ति, इस स्थिति में हमको कैसे भजन होगा, हम कैसे भजन करेंगे? तो कभी-कभी भजन में उदासीनता आ जाती है, भजन में रस मिलता नहीं है, आनंद मिलता नहीं है। हाँ, कभी-कभी एक ड्यूटी करना है, भजन करना है, करते हैं, लेकिन निष्प्राण, एक जांत्रिक भजन, नाम कर रहे हैं जांत्रिक, पूजा कर रहे हैं जांत्रिक, क्रिया तो हो रही है लेकिन मन रहता है विषय वस्तु पदार्थ में, ये करना है, वो करना है, यहाँ जाना है, वो जाना है, ये सब नाना प्रकार चिंतन, है, ऐसा होता है। एक भजन एक क्रियात्मक देखने में लगता है जो भजन कर रहे हैं, वास्तव में अंतर जगत की जो स्थिति है वो जहाँ के तहाँ ही है। नाम करते हैं, जप करते हैं, ध्यान धारणा उपासना सब करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन सबके लिए ये नहीं कहती, ये हम जैसे कनिष्ठ अधिकारी साधक के लिए ये शब्द, जिसका मन लग गया है वो तो परम भाग्यशाली है, जिसका मन हरि कथा में डूब गया है, जिसका मन हरि चिंतन में रम गया है, जिसका मन भगवत कथा भगवत गुणानुवाद में रम गया है, जिसके हृदय में एकमात्र राधारानी छोड़ करके दृश्यमान कोई भी वस्तु पदार्थ के प्रति किंचित आसक्ति नहीं, ये तो अति सौभाग्यशाली। मैं तो नमन करता हूँ ऐसे भक्त जो है, चाहे गृहस्थी हो चाहे वैरागी हो, मैं तो उनके चरण रस को वंदना करता हूँ। ऐसे भक्त के चरण रेणु मैं अपने मस्तक में धारण करना चाहता हूँ। लेकिन साधारणतः हम जैसे कनिष्ठ अधिकारी साधक जो है, ऐसे स्थिति ज्यादातर भजन करते हैं एक नियम, नियम अनुष्ठान, वो भी जब शुद्ध करके एक भगवत चिंतन में तल्लीनता तन्मयता हो नहीं पा रहा है, है ना। तो बहुत हम कहते हैं ऐसे भजन से क्या होता है, ऐसे भजन और बहुत तो, तो क्या करते हैं, आखिर में भजन छोड़ छाड़ के घूमना फिरना शुरू कर देते हैं। आज जगन्नाथपुरी चलो, मन लगता नहीं क्या करेगा, उनका दोष नहीं है, मन लगता नहीं क्या करे, चलो जगन्नाथपुरी चलो, चलो नवद्वीप परिक्रमा करने चलो, अच्छा चलो चार धाम करने चलो, अच्छा चलो ये ऐसा करते हैं। लेकिन ऐसा करते करते उसमें से कुछ मिलता नहीं है, मिलने वाला है नहीं। तीर्थ यात्रा परिश्रम केवली मनेर भ्रम सर्वसिद्धि गोविंद चरण। तीर्थ यात्रा परिश्रम केवली मनेर भ्रम, ये मन की भ्रम है। सर्वसिद्धि गोविंद चरण। तीर्थ पर्यटन कर रहे हैं उसके अंदर एक, एक स्थान में बैठ करके अगर राधा रानी को हृदय में धारण करके उनके चरण चिंतन करने का प्रयत्न करते हैं तो बहुत अधिक फल मिलेगा तुमको। तीर्थ में जाते हैं, खाना पीना ठीक नहीं, भजन का नियम नहीं, रहने का ठीक नहीं, है, क्रियाकर्म होता नहीं, क्योंकि अलग अलग परिवेश, अलग अलग स्थान, वहाँ तो नियम रक्षा करना मुश्किल हो जाता है। खाना पीना भी अपनी इच्छा अनुसार मिलना संभव नहीं। हम शुद्ध आहारी हैं, शुद्ध आहार, पवित्र आहार, है, जाति दोष, आश्रय दोष, निमित्त दोष, त्रिविध दोष वर्जित, तो हमको वो प्रसाद होना चाहिए। बाहर में थोड़ी मिलेगा, जहाँ मिल गया वो खाना पड़ेगा। तो क्या होता है, तो इस तरह से जब बाहर घूम घाम के जब ब्रज में आते हैं तो देखा जाता है तो पहला भजन तो छूट गया, बीच में से चित्त विक्षेप लेके आया। जो पहले जो भजन में बैठ करके जो आनंद मिलता था वो खत्म हो गया, चित्त विक्षेप लेके आया गया, आ गया। और बहुतों हम जैसे कनिष्ठ अधिकारी और खतरनाक स्थिति है, क्या करते हैं, चले जाते हैं बंगाल में इधर उधर। तो वहां तो सरल श्रद्धालु गृहस्थी जीवन है, वृंदावन से साधु आए हैं, क्या भजन करते हैं, कितना उनकी अनुभव है, उनके भजन में कितना अनुप्रवेश है, ये तो उनके पता नहीं। वो देखते हैं तिलक कंठी माला है, बैरागी है, कहाँ वृंदावन से है, एकदम भाव गदगद हो जाते हैं, हाँ, रोना शुरू करते हैं। इस बार हम गए थे, हमारे साथ जो, जो गए वो दे, देखे क्या स्थिति, हम पहचानते नहीं हैं, हम जानते नहीं हैं जो कौन है, इन लोग कौन, कहाँ से आया है। अरे ये ऐसे रोना, ऐसे पिटना, हा हा हा, वृंदावन से आए हैं साधु, बड़े नाम है, ना जाने इनका थोड़ा सा कृपा मिल जाए तो हमारा जीवन धन्य। भावना ऐसी है, हमारे भीतर जो कुछ है नहीं है तो उनको पता नहीं है। ये है बंगाल की स्थिति। तो क्या होता है, उनके श्रद्धा देख करके, आदर देख करके फिर अभिभूत हो जाते हैं, फिर उनसे दीक्षा प्रार्थना करते हैं, वो भी देखते हैं, चलो प्रभु की करुणा कृपा हो जाए, दीक्षा देना शुरू करते हैं। जाते हैं चेला बन के, गुरुदेव मैं जा रहा हूँ वृंदावन नवद्वीप, और आते हैं गुरु बन के। चेला बन के जाता है, जब लौटता है तो गुरु बन के आता है। बहुत सारे चेला जानते नहीं है तो उन लोग तो श्रद्धा, सरल श्रद्धा, और वो भी दिखते हैं भाई अच्छा है ऐसे गुरु बनना भाई कोई साधारण बात है, इतना मान्यता है, इतनी आदर बुद्धि है, चरण धो करके थाली लाते हैं ऐसे। हमारे बंगाल में ना कहीं तो चरण लेकर के थाली में धुलाते हैं और केश से मैया लोग ना उसको ये साफ करते हैं। इतनी श्रद्धा हम दिखे हैं ऐसे, देख कर कभी तो हो जाते हैं, और अहंकार तो है ही है। चलो कुछ चेला बनाओ, ऐसा चेला बनाने से क्या होता है? उस चेला का क्या कल्याण होगा? जो अपना कल्याण कर नहीं पाया वो जगत का क्या कल्याण करेगा? ये एक भ्रम मात्र है। पहले अपना कल्याण करो, अपना कल्याण करने से तुम्हारे द्वारा जो जगत का जो कल्याण होगा, वो लाखों ग्रंथ अध्ययन करके कंठस्थ करके भी, शास्त्र पारंगम होकर के भी वो, वो कल्याण उसके द्वारा संभव नहीं है जो अपने जीवन में राधा रानी के चरण में किंचित मात्र भक्ति प्राप्त करने में समर्थ हो गया, वो बहुत गुना कल्याण करने में समर्थ है। उसका दृष्टि मात्र से, उसके संसर्ग मात्र से, उनके संपर्क आने मात्र से ही स्वाभाविक मंगल होता है, कल्याण होता है। ऐसा गुरु बन के क्या कल्याण होता है? किसका कल्याण होता है? ऐसा ही होता है, ऐसे नहीं वही चलता है, नाम करता है, ठीक है, होगा कभी होगा, होगा जरूर, होगा क्यों नहीं। तो ये स्थिति है। ऐसे स्थिति में साधक को कहीं जाना नहीं चाहिए। दरवाजा बंद करो, अच्छा लागे ना लागे बैठे रहो। हाँ, हरि कथा श्रवण करो। ये कथा में इतनी शक्ति है, ये कथा तुम्हारे अंतःकरण को परिशोधित करके वो कृष्ण प्रेम प्रदान करने में समर्थ है। ये कथा में श्रवण मंगलम श्रीमदाततम, श्रवण मंगलम, श्रवण मात्र से मंगल करने में समर्थ है, शक्ति है ये कथा में। कथा श्रवण करके बहुत घर छोड़ के बैरागी हो गया है, ऐसा बहुत देखा गया है। लेकिन ऐसे शक्ति समन्वित कथा जो है, ऐसे प्रेमी भक्त के मुख निःसृत जो हरि कथा, तो जाकर के वो कथा में शक्ति रहती है, उसमें दम रहती है, ताकत रहती है वो कथा में।
ऐसा है ना? तो इसीलिए कथा जो है, कथा श्रवण करना चाहिए। बिन सत्संग न हरि कथा, तेह बिना मोह न भाग, मोह गए बिनु रामपद होए न दृढ़ अनुराग। बिनु सत्संग ना हरि कथा, तेह बिना मोह न भाग। मोह माने ये संसार मोह, ये मोह ही तो कारण है। संसार बंधन का कारण थोड़ी है। स्त्री पुत्र कुटुंब परिवार ये बंधन का कारण थोड़ी है, है? दृश्यमान जगत बंधन का कारण थोड़ी है। कश्य के पति पुत्राद्य मोह ये वही कारणम, मोह ही कारण है। मोह ही एकमात्र बंधन का कारण है। कोई स्त्री पुत्र कुटुंब परिवार धन जन वित्त वैभव ये कोई बंधन का कारण नहीं। ये संसार था है रहेगा। है, है। मुक्त पुरुष देखते हैं सब भगवतमय, सब में प्रभु हैं, वो देखते हैं सुंदर हैं, सब में प्रभु हैं, सब आनंदमय है, जहां जहां नेत्र पड़े तहां तहां कृष्ण पड़े। और हम जैसे जीव देखते हैं मायामय, माया, सब माया माया, वो है माया में तो संसार को देखता है माया। भगवान का सृष्टि कैसा? बोले तुम्हारी दृष्टि जैसा। ये दृष्टि, ये बद्ध जीव देखते हैं मायामय भोग्य पदार्थ, और जो भगवत भक्त वो देखते हैं कृष्णमय, है ये प्रणम्य है सब जगत, है ना। तो ये बंधन का कारण है मोह। मोह किसे कहते हैं? मिथ्या वस्तु में चित्त की जो दृढ़ अभिनिवेश, उसको मोह कहता है। मिथ्या वस्तु वो हमारा नहीं, हमारा होगा नहीं, हमारा हो नहीं सकता है, लेकिन उसके प्रति हमारे ऐसे लगाव, उसको हम छोड़ नहीं सकते हैं, उसके बिना हम रह नहीं सकते हैं। जैसे पुत्र परिवार आदि जो है, ये ये है मोह, ये बंधन का कारण है, संसार बंधन का कारण नहीं। जाओगे कहाँ संसार छोड़ करके? इसलिए हरि कथा, बिनु सत्संग ना हरि कथा, तेह बिना मोह ना भाग। ये मोह जाने वाला है नहीं। भजन करके अगर कोई चाहे, जो एकांत में भजन करके हम समस्त माया मोह से निवृत्त होकर के हम कृष्ण प्रेम प्राप्त करने में समर्थ हो जाएंगे। कोई ऐसे सोचता है, होगा तो जरूर, लेकिन संभव नहीं है, बहुत कठिन है। प्राथमिक अवस्था में साधक अगर सत्संग में नहीं रहते हैं, महत्पुरुष के सान्निध्य में नहीं रहते हैं, गुरु सान्निध्य में नहीं रहते हैं, गुरु आदेश पालन करने का प्रयत्न नहीं करते हैं, अपने स्वेच्छा अनुसार जो भी करना है अपने विचारधारा अनुसार वो चलने का प्रयत्न करता है, तो वो आगे चल के वो मार्ग भटक जाएगा, वो सही मार्ग वो ढूंढ के मिलेगा ही नहीं।
कितना मार्ग है, वो समझ ही नहीं पाएगा कौन मार्ग अवलंबन करने से हम ठीक ठीक राधा रानी के चरण में पहुंच जाएंगे। ऐसे ऐसी विषम स्थिति आती है, वो जान ही नहीं पाते हैं अब हम क्या करें। ऐसा है ना। तो महत्पुरुष, महत्पुरुष तुमको वो मार्ग प्रदर्शन करेंगे। इसीलिए महत सानिध्य रहना और हरि कथा श्रवण करना। बिनु सत्संग ना हरि कथा, तेह बिना मोह भाग, ये मोह जाना संभव नहीं है। और मोह गए बिनु राम पद होए न दृढ़ अनुराग। मोह जब तक नहीं जाता है तब तक हमारे राधा कृष्ण जुगल चरण में अनुराग होना संभव नहीं है। हरि कथा, इसीलिए हरि कथा ये महाप्रभु के परम मंगलमय भुवन पावन अंतःकरण शुद्धिकरण के लिए एक महौषधि स्वरूप, महौषधि श्रवण मात्र ही मंगल करने में समर्थ है। क्या बोल रहे हैं?
आए हैं
ये लो।
भगवत प्राप्ति के लिए जत परिमाण तीव्र वैराग्य, अनासक्ति एवं तीव्र भजन की आवश्यकता है, वैसे हो नहीं पा रहा है। जैसे एक साधक के लिए प्रातः स्नान बहुत आवश्यक है, त्याग, वैराग्य, गुरुचरण में निष्ठा, फिर तीव्र भजन आवश्यक है, लेकिन सब स्थान पे ही फेल हो रहा है। इसका कारण क्या है?
फेल माने क्या? कुछ तो है अपने दुर्बल इच्छा, अलस इच्छा, उसमें तीव्रता नहीं है, कठोरता नहीं है, उसके प्रति दृढ़ लगाव नहीं है, एकमात्र कहने के लिए है बस। लगाव ठीक ठीक होने से क्यों नहीं होगा? होना चाहिए, होगा क्यों नहीं? प्रातः स्नान तुम उठोगे नहीं, करोगे नहीं, अब तुमको डंडा मारने से थोड़ी होगा। तुम्हारे भीतर विवेक की जागृति अगर नहीं होती है तो ऐसा थोड़ी होगा। दो दिन स्नान करोगे, तीन दिन करोगे नहीं, हो गया, झमेला मिट गया। अब बोलने से क्या होता है? तुम्हारे भीतर जब तक विवेक की जागृति नहीं होती है, तुम्हारे विवेक तुमको जगाएगा। जब तक विवेक साधक को जगाता नहीं है तब तक जाकर के दूसरा कोई जगाने से वो जागता नहीं है। अपना विवेक भीतर से जागे, हाय हाय जागना है हमको, हाय हाय हमारे समय बीत जा रहा है, वृथा समय नष्ट हो रहा है, हाय हाय अब।
प्रभात हो गया अब, हाँ, अभी तक हम सो रहे हैं। हम ए, विवेक में भीतर से कैसे एक अंतर्दाह अगर नहीं आया, रात के पहले प्रहर में सब कोई जागे, दूसरा प्रहर में भोगी, तीसरा प्रहर में तस्कर जागे, चौथा प्रहर में योगी। ये रात्रि तृतीय प्रहर जो है, चौथा प्रहर, तीन घंटा एक एक प्रहर होता है, छह से नौ प्रथम प्रहर। रात का पहले प्रहर में सब कोई जागे, बच्चा कच्चा सब नौ बजे तक जागता है। दूसरा प्रहर में भोगी, सब काम से निवृत्त होकर के दुकान पाट आदि सब निवृत्त होकर के नौ बजे से बारह बजे तक संसारी लोग जागे रहते हैं। कोई थोड़ा टीवी देख लेते हैं, कोई कुछ चैनल देख लेते हैं, कोई थोड़ा गपशप कर लेते हैं, इत्यादि बारह बज जाता है। तीसरा प्रहर में तस्कर जागे, और चोर का समय है बारह बजे से तीन बजे, सब सो जाते हैं ना, बस ये उनके जागने का समय है चोर। चौथा प्रहर में योगी, और योगी जागते हैं तीन बजे से। हैं, भजन करने आए हैं, थोड़ा अनुशीलन, थोड़ा साधन चेष्टा, साधन में थोड़ा तीव्रता, ये तुम्हारा विवेक सोया हुआ विवेक है, तुम्हारा विवेक तुमको नहीं जगाया। क्या कोई जगाने से थोड़ी हो जागता है? एक दिन जगेगा, दो दिन फिर चीतों के सोया रहेगा। क्या काम है तुम्हारा, किस काम के लिए आए हो घर छोड़ के? तुम्हारा विवेक सोया हुआ है, सुप्त विवेक। विवेक की गति चार प्रकार, एक जागृत विवेक, एक सुप्त विवेक, एक मूर्छित विवेक, एक निर्धुत विवेक। विवेक ये ये चार प्रकार। जागृत विवेक जो जागे हुए हैं एकदम हर समय जागे हुए हैं। जानिशा सर्वभूतानां तस्संग जागृति संयमी जस्संग जागृति भूतानि सा निशा पश्यते मुने। हैं, वो जागे रहते उस समय। मुनिजन जो है सब संसार सोता रहता है और वो जागते हैं उस समय। ये उत्तम समय है। और संसारी लोग जब भोग वृत्ति संसार लोग जब संसारी कर्म में लिप्त रहता है, उस समय साधक चुपचाप एकांत में नहीं, इस संपर्क में, संपर्क से दूर रह करके अपना चुपचाप जैसे सोया हुआ है, है ना। तुम्हारा विवेक तुमको जगाएगा। जब तक विवेक का ठोकर नहीं मिलता है तब तक जाकर के कुछ होने वाला है नहीं, है ना। ये बात है। तुम जो कहते हो ये तो कुछ तो है मजबूरी, अलग बात है, जब बीमार हो गया कोई बात नहीं, लेकिन ऐसे साधक बोलता हमारे प्रातःकाल उठना मुश्किल होता है, ये होता है, वो होता है, ये बोलने से तो होगा नहीं भाई। अगर साधन करना है तुमको तो ये कष्ट तो स्वीकार करना ही पड़ेगा, है ना। हाँ।
तो यह हरि कथा, ये कथा श्रवण करना चाहिए। कथा में ये शक्ति है, साधक के विवेक को जागृति करने के लिए एक महौषधि स्वरूप है। नहीं तो ये कौन जगाएगा, कौन जगाएगा तुमको? तो सोया हुआ घर में कोई जगाएगा? सोते रहो तो और थोड़ा पहले उठने से और एक जन अरे इतना जल्दी उठ रहे हो, सो जाओ सो जाओ। अगर मान लो घर में वो माला लेके थोड़ा जल्दी उठ के बैठ के घर में अशांति फैल जाएगा, ये तो भगत जी बन रहे हैं, ये तो ये कर रहे हैं, ये तो माला लेके बैठ के बैठ रहे हैं, माला लेके बैठने से काम हो जाता। भाई टीवी देखो, झगड़ा करो, कलह करो, कुछ करो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं। माला लेके बैठा बस ऑब्जेक्शन। ये संसारी लोग ये तो करेगा ही, तुमको प्रेरणा थोड़ी देंगे। तुम उठो उठो उठो, भजन करो। कौन देगा? संत देगा, गुरु देगा, शास्त्र देगा, तुम्हारे विवेक देगा। सबसे बड़ी बात है तुम्हारे विवेक। विवेक की जागृति नहीं होने से थोड़ी वो शब्द से, किसी की प्रेरणा से थोड़ी वो ऐसा तीव्र भजन थोड़ी होता है, है ना। थोड़ा जागो, थोड़ा कोशिश करो, थोड़ा ये करना ही पड़ेगा, इसका कोई ऑप्शन नहीं। बताओ।
कथा श्रवण और कथा अध्ययन में कुछ फर्क है?
आ, मेरा प्रश्न इसलिए कि मैंने कुछ ऐसे भक्तों को देखा है, बहुत अच्छे भक्त हैं, जैसे गोवर्धन में मेरे पड़ोस में एक बहुत अच्छी माता जी रहती हैं, वो बहुत बुजुर्ग हैं और वो कहीं जाती नहीं है, वो बस रोज़ रामायण का अध्ययन करती हैं बस, और कहीं जाती नहीं है। और जैसे मैंने मेरे कुछ मित्र हैं जैसे साइबेरिया में हैं, बहुत ऊपर, वहाँ पे कोई आसपास कोई भक्त नहीं है, तो वो बस श्रवण करते हैं, मतलब अध्ययन करते हैं रोज़ भागवतम का या बस रामायण का। तो मेरा प्रश्न ये है कि अगर कोई भक्त, मतलब श्रवण और अध्ययन में फ़र्क क्या है, मतलब या फ़र्क है या इसमें फ़र्क क्या है?
अध्ययन होता अपने विचार से उसको हम लेते हैं, है ना, उसमें भी प्रेरणा का स्रोत है। लेकिन कथा में क्या होता है, कथा में साधक जो अपने अनुभव सिद्ध ज्ञान है, वो कथा जो कहते हैं उसमें कुछ शक्ति निहित रहती है। वो शक्ति जाकर के उसको भीतर को सुप्त सत्ता को जगा देते हैं। उसके जो कथा में वो इतनी दम है। बिनु सत्संग न हरि कथा। सत्संग क्यों? पहले भगवती सज्जन करो संगा। क्यों सज्जन संगा क्यों? कथा तो किताब में बहुत है, अध्ययन करने से हो जाएगा। बोलता अध्ययन है वो भी मंगलकारी है, ऐसा नहीं, लेकिन वो बहुत स्लोली उसका भीतर में कुछ उसको मिलता है, बस फिर चेतना जगाने के लिए बहुत समय लगता है। लेकिन ऐसे ऐसे कथा है, और कथा सबके मुख से नहीं, जो ऐसे अनुभवी, आचरणशील, निस्वार्थ, निर्लोभी, भगवत चरण में समर्पित आत्मा, है, निरभिमानी, है, अनिंदुक, ऐसे जो प्रेमी भक्त है उनके शब्द में दम रहता है। तुम किताब में पढ़ते हो अमेरिका का, अमेरिका ऐसा है, ऐसे ऐसे स्टेट है, ऐसा है, वहाँ ऐसा है, वहाँ तो ऐसा है। और एक जन अमेरिका वो सब स्टेट देख के आया है, देख के आके जब वो बोल रहे हैं अमेरिका, तो उनके मुख से सुनने से कैसा लगता है? हाँ, अच्छा वो जगह कैसे है, वो जगह, अरे किताब में तो है, तो जियोग्राफी में तो, तो तुम पढ़ते हो उससे ज़्यादा, लेकिन ना वो तो देख के आए हैं ना, वो शब्द कुछ अलग होता है, है ना, अनुभव, अनुभव का प्रकोप। इसलिए कथा जो है ऐसे अनुभवी महत्पुरुष, जो आचरणशील महत्पुरुष हैं, इनके मुख निश्चित जो हरि कथा, उस शब्द में दम रहता है। वो जाके तुम्हारे चेतना सत्ता को जगाने में वो सामर्थ्य रखते हैं ऐसे। इसीलिए महत्संग, है ना।
मान लीजिए हम नियम पालन में असमर्थ हो रहे हैं, इसका कारण क्या वैष्णव अपराध या संत संत अपराध या गुरु अपराध ऐसा कुछ हो सकता है?
एक तो मजबूरी है, हम नियम पालन कर नहीं पा रहे हैं, मजबूरी है। और एक है हमारे इच्छा ही दुर्बल इच्छा, दुर्बल चेष्टा, दुर्बल आग्रह। ये जो दुर्बल आग्रह ये ठीक नहीं है, ये उसको स्वीकार नहीं करना चाहिए। अच्छा लागे ना लागे हमको करना ही पड़ेगा, ऐसे प्रतिज्ञा लेकर के हमको अनुष्ठान करना ही पड़ेगा। अच्छा लागे ना लागे ये नहीं, जरूरी नहीं है तुमको अच्छा लगना चाहिए ऐसे। अगर मान लो ना हमारे कोई आग्रह ही नहीं, दुर्बल चेष्टा, दुर्बल इच्छा, ऐसे नहीं। और कुछ है मजबूरी, गुरु सेवा में ऐसे मजबूरी बा आश्रमिक सेवा में ऐसे मजबूरी है जो हमको समय मिलता ही नहीं, लाख कोशिश करके भी मैं आश्रम में बैठ नहीं पाता हूँ, वो अलग चीज़ है। लेकिन दुर्बल इच्छा, दुर्बल चेष्टा, है, ये ठीक नहीं है। इच्छा करने से तुम कर सकते हो। हाँ। बहुत लोग कहते हैं जो हमारे नींद आती है, क्या करें, उठते हैं फिर सो जाते हैं। अरे भाई होगा, उठो, नींद आएगी कोई बात नहीं है, फिर उठो, रोज उठो, ऐसा करते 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 उसका आदत बन जाएगी, अभ्यास हो जाएगा, ऑटोमेटिक उस समय ऑटोमेटिक हो जाग जाएगा, है ना। तो अभ्यास करना पड़ता है, है ना। तो हमारे महाप्रभु के ये अमृतमय कथा, भुवन मंगल कथा, साधक के लिए संजीवनी स्वरूप, ये संजीवनी कथा ये श्रवण करना बहुत ही जरूरी है। इस कथा में ऐसे शक्ति निहित है, महाप्रभु के वाणी में इतनी शक्ति है जो कि वो सुप्त चेतन सत्ता को जगाने में समर्थ है। आपने नाना प्रकार प्रवृत्ति से आक्रांत जो हमारे अंतःकरण वृत्ति, इसको परिशोधित करने में समर्थ है। कथा ऐसे अमृतमय कथा, कथा श्रवण करना चाहिए। शतांग प्रसंगात मम बीर्ज संविदो भवन्ति हृत्कर्ण रसायन कथा तज्जोषणा तासु अपवर्ग वर्त्मिनी श्रद्धा रतिर भक्तिर अनुक्रमिष्यति। श्रद्धा रति भक्ति ये क्रमान्वय बढ़ता जाता है। शतांग प्रसंगात मम बीर्ज संविदो माने वो शक्ति समन्वित कथा। सबके मुख से सुनने से होगा नहीं। जो आचरण नहीं करते हैं, जो भजन नहीं करते हैं, सिर्फ किताबी विद्या, वो शब्द से होगा नहीं। इसीलिए श्रोता सबके मुख से हरि कथा श्रवण करने से ऐसे अशुभ फलप्रद नहीं होता है। हमारे महाप्रभु अभी निवास कर रहे हैं नीलाचल धाम में। आप <clears throat> संन्यास लेकर महाप्रभु नीलाचल आए हैं। छह साल गमनागमन, छह साल दक्षिण भारत भ्रमण किए हैं, फिर आकर के नवद्वीप गए हैं। ये नवद्वीप होकर के फिर गए हैं तुम्हारा वृंदावन धाम दर्शन करके काशी प्रयाग होते हुए महाप्रभु आए हैं नीलाचल धाम में। नीलाचल जगन्नाथपुरी में महाप्रभु निवास कर रहे हैं। रघुनाथ दास गोस्वामी महाप्रभु के प्रेम सान्निध्य प्राप्त करके धन्य हो रहे हैं। परम तीव्र वैराग्य लेकर के महाप्रभु भजन करते हैं। इतना में क्या हुआ, महाप्रभु जब काशीपुरी में जब निवास करते थे, जब तपन मिश्र के घर महाप्रभु दो महीना रहे, ये दो महीना इस समय सनातन गोस्वामी बांग्ला बिहार उड़ीसा के महान अधिपति हुसैन शाह के प्रधानमंत्री समस्त मंत्री मंत्री पद परित्याग करके संसार।
तृणवत परित्याग करके तीव्र वैराग्य लेकर के आए हैं महाप्रभु के प्रेम सानिध्य प्राप्ति उद्देश्य लेकर के बनारस में, काशी में। तपन मिश्र के घर सनातन गोस्वामी महाप्रभु के सानिध्य में रहे। महाप्रभु ये दो महीना उनको साध्य साधन तत्व संबंध में उनको पूर्ण रूप से उनको ज्ञान प्रदान तत्सहित शक्ति संचार करके उनको परिपक्व दशा प्राप्त करा करके उनको वृंदावन भेजे, जाओ आप तुम वृंदावन जाओ। जब महाप्रभु काशीपुरी में निवास कर रहे थे उस समय तपन मिश्र के छोटा सा पुत्र नाम था रघुनाथ भट्ट। रघुनाथ अल्प उम्र, हाँ, महाप्रभु के सान्निध्य पा करके ये अल्प उम्र में ही उनके भीतर तीव्र वैराग्य उत्कंठा, ये बचपन में ना बड़ा सुंदर ये समय अगर सही सही मार्ग मिल जाता है ना, वो फूल खिलता है। हाँ, बचपन में इसीलिए उचित है कि घर में, घर घर में जो अपने बच्चा है उसको कुछ धर्मीय शिक्षा देना जरूरी है। अभी धर्मीय शिक्षा कौन देगा? घर में माता पिता का ही शिक्षा है नहीं, माता पिता ही जानते नहीं है धर्म क्या है, सनातन धर्म क्या है, उनका कोई ज्ञान नहीं। और आधुनिकीकरण के एक ऐसे आ गया स्रोत आ गया, इस स्रोत में तो अपने भी खुद भी बह रहे हैं, तत्सहित अपने बच्चा को भी हम उसमें बहा दिए हैं, जाओ तुम बह के चलो आगे, कहाँ जा रहा कोई जानते नहीं है। इस तरह से भौतिक शिक्षा हमारे धर्म संस्कृति को इस तरह से कलंकित कर रहे हैं। ये भौतिक शिक्षा जो कि जहाँ धर्म का अनुप्रवेश है नहीं, वो शिक्षा क्या मंगल साधन कर सकता है। भौतिक शिक्षा के साथ अगर धर्म का संयोग होता है तो भौतिक शिक्षा कुछ हद तक मंगलप्रद होता है। और भौतिक शिक्षा के साथ अगर अधर्म का संयोग होता है तो वो शिक्षा बड़ा विघातक होता है। भौतिक शिक्षा लेकिन अधर्म, उसके अंदर काम, क्रोध, लोभ, चोर, चोरी वृत्ति आदि मान लो सब भरा हुआ है। लेकिन हमारे आधुनिक शिक्षा पद्धति में चरित्र शोधन के लिए कोई व्यवस्था है नहीं। यहाँ कोई ये प्रसंग है ही नहीं। एक दुर्जन चोरी करता है, दुष्टता करता है, लेकिन दिमाग खूब तेज है, अध्ययन करके बहुत अच्छा बड़े क्वालिफाइड हो जाता है, लेकिन उसका उसका जो दुष्टता और दुष्टता जाता नहीं है। तो रिजल्ट क्या होता है? जब वो हाईली क्वालिफाइड हो जाता है, उसका विद्वत्ता क्या होता है? करोड़ रुपया घोटाला करना शुरू कर देता है। वो विद्वत्ता घोटाला करता है, देश को भट्ट में बैठाता है। धर्म नहीं होने से वो विद्या खतरनाक हो। देखो ना, विज्ञान कहाँ से ले गया? चाइना देखो ना, एक तो वायरस सृष्टि करके सारा विश्व को हिला दिया। ये तो विद्वत्ता ही है ना, साइंस विज्ञान। धर्म नहीं है इसलिए वो बड़ा विघातक, खतरनाक। देखो ना, ये धर्म नहीं है इसलिए ये कहाँ ले जा रहा है? पूरा सृष्टि को विनाश करने के लिए, विनाश की ओर ले जा रहा है। एटॉमिक पावर ऐसा ऐसे ऐसे अस्त्र सब बना रहे हैं। इसका रिजल्ट क्या है? भगवान की सुंदर सृष्टि को विनाश की ओर ले जाएगा। एक दिन समस्त जो अस्त्र है, ये जो एटॉमिक पावर है, ये जो अगर प्रयोग हो जाएगा ना, सैकड़ों साल पूरा सृष्टि एकदम लाखों साल पीछे जैसे आदि मानव जैसे तो ऐसे हो जाएगा। तो ये शिक्षा क्या कौन मंगलकारी है, कौन सा मंगलकारी है? इसीलिए धर्मीय शिक्षा बहुत जरूरी है, धर्म शिक्षा बहुत जरूरी है। हाँ, लेकिन घर में तो इस शिक्षा का कोई व्यवस्था ही नहीं। अपने बच्चों को हम शिक्षा देते हैं, कभी गीता भागवत लेके कभी बैठाते हैं, कभी धर्म संबंध में कुछ उसको शिक्षा देते हैं। तुम कौन हो, तुम आए हो कहाँ से, शरीर क्या है, शरीर में तुम कौन हो, मरने के बाद तुम कौन हो, शरीर कौन है, तुम कहाँ जाओगे, तुम कहाँ से आए हो, भगवान कौन है, भगवान से हमारा संबंध क्या है। ये सब शिक्षा तो जरूरी है ना ना भौतिक शिक्षा में है कुछ इसके प्रावधान है, है नहीं, इसलिए विनाश की ओर ले जा रहा है। एक जन दुष्ट, स्वभाव खराब, भौतिक शिक्षा में अच्छा क्वालिफाइड बन जाता है, आगे चल के बड़ा बड़ा खतरनाक और विद्वत्ता करोड़ रुपये घोटाला कर देता है, कोई जान ही नहीं पाता है कहाँ से क्या कर दिया, है ना। और जब इसके भौतिक शिक्षा के साथ अगर धर्म का संयोग होता है तो कुछ हद तक मंगल। मान एक जन डॉक्टर है, डॉक्टर है लेकिन धर्मीय शिक्षा है, धार्मिक है, तो क्या होता है, वो जगत का सेवा करेंगे, दुष्ट मनुष्य को सेवा करेंगे, साधु संत का सेवा करेंगे, सेवामूलक कर्म करेंगे, हैं? और दुर्जन का हाथ में हो जाएगा ये।
डॉक्टर बन गया लेकिन दुर्जन है, किडनी को निकाल लेंगे, हैं, किडनी को दिखाएंगे, अरे किसी नहीं कुछ नहीं, अरे तुम्हारा तो ये हो गया ये हो गया, ये ऑपरेशन करना पड़ेगा, अपेंडिसाइटिस है, फलाना है, ढकोना है, कुछ नहीं कर, गरीब को ऑपरेशन करके किडनी निकाल लेते हैं, है ना। तो इसलिए धर्मीय शिक्षा जरूरी है, अपने बच्चों को घर घर में इतना तो करना ही चाहिए। थोड़ा सा कुछ समय, आधा घंटा हो कुछ धर्मीय शिक्षा देना चाहिए। फिर ये जाके तुम्हारा जगत का मंगल करेगा, संसार का मंगल करेगा, कर सकता है। जहाँ धर्म नहीं वहाँ क्या मंगल करेगा? जो अपना मंगल करने में असमर्थ है वो संसार का क्या मंगल करेगा, है ना। तो इस तरह से साधु संग में रह करके महाप्रभु जब निवास कर रहे थे काशीपुरी में, तब रघुनाथ भट्ट बच्चा था, महाप्रभु के सान्निध्य में आ करके महाप्रभु के प्रेम सान्निध्य प्राप्त करके उसका चेतना जाग गया है। वो जान गए हैं ये संसार अनित्य है, दृश्यमान जगत अनित्य है, एकमात्र भगवत चरण में भक्ति सार है। ये उनके भीतर में बैठ गया है। महाप्रभु के पीछे पीछे चलते हैं, महाप्रभु सोते हैं तो उनके चरण सम्मान करते हैं, और महाप्रभु जब कीर्तन करते हैं तो रोता है, अश्रु धारा बहता है। हाँ, महाप्रभु देखते हैं बड़े सुंदर अच्छा बालक है। हाँ, महाप्रभु जब चले जाएंगे जगन काशीपुरी छोड़ करके अब नीलाचल चले आएंगे, सनातन गोस्वामी को शिक्षा दे करके विदाई कर दिए हैं, तुम जाओ वृंदावन में जाओ, वृंदावन में जा करके लुप्त तीर्थ उद्धार करो और शास्त्र प्रणयन करो, साध्य साधन तत्व आदि इस संबंधे ग्रंथ प्रणयन करो लोक शिक्षा के लिए। साधक के जीवन जीवन में ये शिक्षा का बहुत आवश्यकता है, तुम ऐसे ग्रंथ प्रणयन करो। अब रघुनाथ भट्टो जम के रोना शुरू कर दिए, प्रभु हमको ले चलो आपके साथ, प्रभु हमको ले चलो। हैं, प्रभु कहते हैं जो तुम्हारा माता पिता है कष्ट पाएंगे, हैं, तुम अभी रहो माता पिता के पास रहो ना। प्रभु प्रभु के पीछे पीछे चलती है रोते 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 रोते, आहा जैसे कौन हमारे जान को लेके प्राण को लेके जाने जैसे जा रहे हैं, हैं हमारे प्राण को लेके जैसे जा रहे हैं। तो बड़े समझा बुझा करके जी बेटा तुम अभी संसार छोड़ के मत जाओ, हम हैं, जब तक माता पिता है तब तक माता पिता का सेवा करो। माता पिता विद्यमान है और जो भजन करने के लिए जाता है बोलता है वो भजन टिकता नहीं है ज्यादा देर तक, ज्यादा दिन तक। हाँ, एक तीव्र भजन, अगर मान लो जागतिक समस्त वस्तु पदार्थ से मन किंचित मात्र आसक्ति नहीं, तीव्र वैराग्य, माने जंगल में रह करके एकांत, जैसे ध्रुव जैसे, ध्रुव तो माता पिता क्या सेवा किए है, लेकिन तीव्र वैराग्य आ गया, हाँ, तीव्र वैराग्य आ गया। भगवान जान गए हैं अब इसका समय हो गया, नारद को भेज दिए, जाओ इसको दीक्षा प्रदान करो, है ना। ऐसे तीव्र वैराग्य लेकर के जो चले जाते हैं उसमें प्रत्यवाय नहीं, वहां तो भगवान उसका कृपा करते हैं। लेकिन तीव्र वैराग्य भी नहीं है, भोगाशक्ति भी गया नहीं, तीव्र भजन भी नहीं, और वैराग लेकर के आ गए हैं, बोलते इसमें प्रत्यवाय है, इसमें वो वैराग टिकेगा नहीं, आगे चल के मिसगाइड दूसरे रास्ते में जा सकता है, ऐसा है, है ना। इसीलिए महाप्रभु ये शिक्षा देते हैं जो जब तक माता पिता है माता पिता का सेवा करना चाहिए, काय मन वचन से जैसी हो माता पिता के, माने वैराग्य लेकर जंगल मत जाओ, ऐसे इस तरह से समझा बुझा करके गोपाल भट्ट को वहाँ रखे हैं, माता पिता को कहे तुम्हारे बेटा इसको संभाल के रखना। ऐसा करके महाप्रभु तो चले हैं नीलाचल धाम में। नीलाचल धाम में आकर के महाप्रभु तो विराजमान है, बहुत दिन बीत गया। अब वो बच्चा धीरे धीरे बड़ा हो गया है, जवानी आ गई है, लेकिन महाप्रभु के जो प्रेम सान्निध्य प्राप्त करके उनके भीतर जो एक व्याकुलता, तीव्र उत्कंठा, महाप्रभु के चरण प्राप्ति लालसा, ये गया नहीं। हर समय मन में वही चिंता, कब हमको ये संसार से छुट्टी मिल जाएगी, हम जाएंगे, चले जाएंगे महाप्रभु के प्रेम सान्निध्य प्राप्ति के लिए। तो एक दिन पिता माता के चरण में पड़ करके खूब रोना शुरू किए हैं, माँ हमको जरा जाने दो, हमको कुछ दिन के लिए हम हम जगन्नाथपुरी जाएंगे, हम महाप्रभु के चरण दर्शन करके माँ हम लौट के आ जाएंगे, हम वचन देते हैं माँ, हम रहेंगे नहीं, एक बार हमको आदेश दे दो, हम जाएं, हमारा मन मान नहीं रहा है माँ, हम महाप्रभु को एक बार देख के चले आए। और पिता माता देखते हैं ये बच्चा का, वो तो तपन मिश्र तो महाप्रभु का आदेश से ही तो आए हैं काशीपुरी में, हाँ, जान गए हैं, जानते हैं, तो ठीक है बेटा, लेकिन रहना नहीं, वैराग्य लेकर के वहाँ रहना नहीं, आ जाना। हाँ हाँ मैया, हम वचन देते हैं, हम आ जाएंगे। ऐसा बोल करके कुछ पैसा दान आदि ले करके एक शिष्य भी, शिष्य नहीं एक सेवक साथ लेकर के, वो तो पैदल ही आना पड़ता है उस समय। उस समय तो ऐसा कोई साधन नहीं था कहीं दूसरा जगह जाने के लिए, कार ट्रेन ये सब तो व्यवस्था थी नहीं। ये तो ब्रिटिश आने के बाद हुआ है ना। पैदल पदब्रज आ रहे हैं। चलते चलते एक भक्त रामदास विश्वास नाम के एक रामानंदी भक्त उनसे मिल गए हैं। बड़े सुंदर, देखने में सुंदर और बहुत अच्छा लगा। बोले आप कहाँ जा रहे हैं? तो वो भक्त कहते हैं हम जगन्नाथपुरी जाएंगे, जगन्नाथ जी दर्शन करने के लिए। ऐसे रघुनाथ भट्ट भी संस्कृत कुछ अध्ययन किए हैं, शास्त्र ज्ञान है। और उस समय तो हर व्यक्ति हमारे शिक्षा के एकमात्र माध्यम था संस्कृति। संस्कृति बिना कोई शिक्षा नहीं उस समय। पाश्चात्य शिक्षा का कोई प्रभाव नहीं उस समय। उस समय हमारी शिक्षा पद्धति अलग थी। तो संस्कृति माध्यम है, सबको संस्कृति अध्ययन करना जरूरी था। तो संस्कृत जानते हैं, कुछ शास्त्र अध्ययन किए हैं रघुनाथ भट्ट गोस्वामी। तो रास्ते में चलते चलते उनसे परिचय हुआ। वो रामदास पुरुष से, साधु से, रामदास साधु से परिचय हुआ। वो देखते हैं महापंडित, परम परम पंडित, सब शास्त्र में एकदम अच्छा बुत्पत्ति। बड़े प्रसन्न हुए हैं जो इनको, इनके साथ हम चलेंगे महाप्रभु के पास, तो महाप्रभु के पास जाने से महाप्रभु बहुत प्रसन्न हो जाएंगे। महाप्रभु जो विद्वान है उनको बहुत आदर करते थे, खातिर करते थे, क्योंकि महाप्रभु स्वयं स्वयं विद्वान, इसलिए महाप्रभु विद्वान को बहुत अलग उनको जो आदर करते थे। ऐसा करके वो रामदास सहित रघुनाथ भट्ट आए हैं महाप्रभु के पास। महाप्रभु के पास आकर के महाप्रभु तो देख कर ही पहचान गए, उसे बच्चा था, अभी नौजवान, सुंदर दिखने में, तिलक तिलक लगाए हुए हैं, ऐसे सुंदर शरीर के अंदर एक ज्योति, जो भजन करते हैं ना तो उसको चेहरा में ही कुछ खिलता है, चेहरा से ही पता चलता है ये भजन करते हैं। जो भजन नहीं करते वो चेहरा से ही पता चलता है भजन नहीं करता है, है ना। शरीर, face is the indication of mind. मनुष्य का चेहरा है उसके इंडिकेट करता है ये कैसे है, है ना। तो रघुनाथ के वो चेहरा, उज्जवल चेहरा और इतने सुंदर एक भाव मूर्ति देख करके महाप्रभु बहुत प्रसन्न हो गए हैं एकदम। रघुनाथ, रघुनाथ, तुम रघुनाथ हो ना? हाँ, रघुनाथ भी एकदम बहुत दिन बाद महाप्रभु के चरण सान्निध्य में आए हैं और महाप्रभु एकदम छाती में भर लिया है और प्रेम पुरुषोत्तम के वो आलिंगन प्राप्त होकर के वो तो गदगद हो गया एकदम, रोना शुरू कर दिए, विरह व्याकुलित होकर के रोना शुरू कर दिए हैं। बहुत समय बाद स्वस्थ होकर के फिर महाप्रभु को आशीर्वाद किए, बोलते नहीं तुम समुद्र स्नान करके आओ, हमारे यहाँ आज प्रसाद पाना। तो वहां जा करके समुद्र स्नान करके आए, महाप्रभु उनके लिए अधरामृत जो प्रसाद पाए हैं वो जो आज रघुनाथ को देना ये प्रसाद। रघुनाथ महाप्रभु के अधरामृत पा करके वो दुर्लभ अधरामृत है। भक्त पदधूलि भक्त पद जल भक्त भुक्तावश एतिन महाबल एतिन হইতে সর্ব পাপ ক্ষয় पुनः पुनः सर्वशास्त्र पुकारिया कय। भक्त पद धूलि, भक्त जो है भक्त जो भजन करते हैं, और भक्त पद जल, चरण धोके जो जल, और भक्त भुक्त अवशेष, भक्त जो प्रसाद पाते हैं जो अवशेष रह जाता है, ये तीन महाबल साधन के लिए बहुत बल शक्ति समन्वित है। अगर भजन आनंद दिया है तो बहुत शक्ति ये तीन वस्तु में रहती है। ये तीन हुई तो सर्व पाप क्षय, ये तीन वस्तु ग्रहण करते हैं तो समस्त पाप नष्ट हो जाता है। पुनः पुनः सर्वशास्त्र फुकारिया कय, सब शास्त्र पुराण यही कहते हैं, है ना। तो महाप्रभु का वो अधरामृत जो दुर्लभ अधरामृत पा करके गोपाल भट्ट तो कृतकृत्य हो गए हैं। आज हमारे जीवन धन्य अब आज हम कृतकृत्य हो गए हैं, हम जिस उद्देश्य लेकर के आए हैं, इतना कष्ट स्वीकार करके जगन्नाथपुरी में महाप्रभु के प्रेम सान्निध्य प्राप्ति के तीव्र आशा उत्कंठा लेकर के आए हैं, आज महाप्रभु का अहित की कृपा हमको मिल गया है। आहा, अप्रेमाश्रु बह रही है, वो अधर्म तो पा करके धन्य हो गए हैं। फिर उनके लिए स्थान निर्वाचन किया है, तुम रहो यहाँ पर, रहो हमारे पास रहो। अच्छा, फिर जाके वो जो रामदास, रामदास को मिलाने के लिए आए, जो ये बड़े पंडित हैं, ये परम वैष्णव हैं, ये आए हैं जगन्नाथपुरी दर्शन के लिए, तो आपसे मिलना चाहते हैं। ठीक है, बुलाओ। रामदास गए हैं, लेकिन वो तो घमंडी तो, वो अहंकारी था, शुद्धा भक्ति नहीं, ज्ञान मिश्रा भक्ति, माने भक्ति को आश्रय करते हैं, आखिर में ज्ञान ही उनके साधन का उद्देश्य। इसको कहते हैं ज्ञान मिश्रा भक्ति। एक शुद्धा भक्ति, एक है ज्ञान मिश्रा भक्ति, एक है ज्ञान शून्य भक्ति और एक है शुद्धा भक्ति। ज्ञान मिश्रा, ये ज्ञान मिश्रा भक्ति, भक्ति को आश्रय करते हैं, लेकिन वो भक्ति के द्वारा क्या प्राप्ति करनी है? भक्ति के द्वारा ज्ञान प्राप्त करना है। मांच जो अव्यभिचारेण भक्ति जोगन सेवते सगुणान समतीत ब्रह्म भुआय कल्पते, ये ज्ञान मिश्र भक्ति। जो अव्यभिचारी भक्ति के द्वारा, मांच जो अव्यभिचारिणी भक्ति योग के द्वारा हमारी उपासना करती हैं, सगुणान समतीत वैतान ब्रह्म भुआय कल्पते, माने आखिर में मिलता है वो ब्रह्म ज्ञान। जो ज्ञान मिश्र भक्ति उनके उपास्य है ब्रह्म ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान बस, और भक्ति को आश्रय करते हैं।
बाबा, नवविधा भक्ति में कौन सा भक्ति श्रेष्ठ है?
नवविध भक्ति तो शुद्धा भक्ति है। नवविध कौन सा भक्ति है?
तो क्या नौ प्रकार का जो भक्ति बताया गया है, इसमें कौन सा श्रेष्ठ है?
ना, हरिनाम संकीर्तन सर्वश्रेष्ठ है। साधन मध्य श्रेष्ठ नवविधा भक्ति, कृष्ण प्रेम कृष्ण দিতে ধরে মহাশক্তি, তার মধ্যে সর্বশ্রেষ্ঠ নাম সংকীর্তন, নিরপরাধে লইলে নাম পায় প্রেমধন। इसके अंदर श्रेष्ठ है हरिनाम संकीर्तन, लेकिन निरपराध, अपराध शून्य होकर के नाम कीर्तन करने से वो प्रेम प्राप्त करने में समर्थ हो सकते हैं, है ना।
यह है ज्ञान मिश्रा भक्ति। तो ऐसे ज्ञान मिश्रा भक्ति और ज्ञान का प्राधान्यता महाप्रभु को सुना रहे ज्ञान की श्रेष्ठता, भक्ति मार्ग अवलंबन करके फिर आखिर में वो ब्रह्म ज्ञानी हो जाते हैं, ब्रह्म ज्ञान में तल्लीन हो जाते हैं। ये परम वस्तु प्राप्ति, ये दुर्लभ है, इसके ऊपर कोई तत्व नहीं है। ऐसे महाप्रभु तो अरे ये तो महाघमंडी <laughs> ये तो जानते नहीं, अनुभव तो है नहीं कुछ, है, अब किताबी विद्या कुछ सीख लिया है और उसी को ही वर्णन करना शुरू कर दिया है, है? तो महाप्रभु प्रसन्न हुए नहीं। परम पुरुष भगवान कृष्ण चैतन्य के सानिध्य में आकर के भी देखो कृपा से वंचित हो जाते हैं। ये अभिमानी, अभिमानी व्यक्ति जो है ना, इस तरह से वंचित रह जाता है। अपना को हीन ज्ञान, अयोग्यता बुद्धि, इसमें ही प्रेम, इसमें सर्वसिद्धि। अभिमानी, अभिमान व्यक्ति को भगवान पसंद नहीं करते हैं, कोई भी अभिमान। तो ये अभिमान देख करके महाप्रभु प्रसन्न हुए नहीं। देखो इतना दूर से आए हैं, लेकिन भगवान पूर्ण ब्रह्म सनातन है, विद्यमान है, उनके सान्निध्य में आकर के अभिमान के कारण उनके कृपा से वंचित रह गया है ना। इसीलिए अभिमान बहुत खतरनाक चीज है। विद्वत्ता का अभिमान, भजन का अभिमान, ये भजन का अभिमान भी बड़ा खतरनाक अभिमान है। हम भजन आनंदी हैं, हम तीन लाख नाम करते हैं, पांच लाख नाम करते हैं, ये भी अभिमान बड़ा खतरनाक अभिमान है। हम भक्ति को जाजन करते हैं, हम इतना आसन में बैठते हैं, हम ऐसे शुद्धाहारी हैं, ये सब अभिमान ये भगवान ये पसंद नहीं करते हैं, है ना। भगवान ये पसंद नहीं करते हैं। एक बार महाप्रभु कीर्तन आनंद में श्रीवास आंगन में अपने समस्त पार्षदों के साथ महाप्रभु रात में कीर्तन करते हैं। वहां सबके लिए प्रवेश अधिकार नहीं था, सबके लिए प्रवेश अधिकार नहीं था। जो अपने निजी जन अंतरंग भक्त उनका ही सिर्फ प्रवेश अधिकार था। फिर वो अंतरंग भक्तों के साथ महाप्रभु सारी रात कीर्तन आनंद में निमग्न हो जाते थे, परमानंद में। एक दिन क्या हुआ, एकदम दुधारी एक साधु, क्या नाम है उनका, दुधारी जो दूध, वो एकदम परम भक्त था वो, हाँ? देवानंद ना।
और एक, एक दूधारी बाबा था, वो दूध पी के रहता था। हाँ, हाँ, हाँ। तो वो एक दिन श्रीवास पंडित को बोला जी हमको थोड़ा सा कीर्तन अनुष्ठान में हमको कुछ समय के लिए हमको थोड़ा सुनने का तो मौका मिल जाए, हम कुछ नहीं कहेंगे, हम दूर बैठे रहेंगे, बैठ करके थोड़ा श्रवण करेंगे, मेरी मन की तमन्ना है हम थोड़ा सा महाप्रभु के बड़े श्रद्धालु हैं, हाँ, हम थोड़ा श्रवण करेंगे। तो श्रीवास पंडित देखते हैं श्रद्धालु है, ऐसे नहीं, चलो ये कोई दोष नहीं, महाप्रभु श्रद्धालु जन को तो बहुत सम्मान करते हैं, चलो। तो महाप्रभु के बिना आदेश उनको बुला लिए, बुला कर एक कोने में रखे, बैठा के रखे, तुम बैठे बैठे सुनो। और महाप्रभु कीर्तन करते करते बोलते हैं भाई हमको कीर्तन में आज आनंद नहीं आ रहा है, क्या बात है? ना प्रभु ऐसा तो कोई बात है नहीं। फिर कीर्तन करते हैं, बोलते हैं हमारी उल्लास नहीं, यहाँ कोई बहिर्मुख लोग कोई प्रवेश किया है कि नहीं? वो सब जानते हैं ना, तो बहिर्मुख तो कोई है नहीं। बहिर्मुख श्रीवास पंडित है ना प्रभु, बहिर्मुख तो कोई है नहीं। बहिर्मुख माने जो भजन करते नहीं, और वो तो भजन करता है, इसीलिए श्रीवास पंडित कह रहे हैं बहिर्मुख नहीं है, बहिर्मुख नहीं है। फिर कीर्तन करते हैं, उल्लास नहीं। नहीं भाई, बाहर के कोई व्यक्ति यहाँ प्रवेश किया है, आप तो ना करने का तो कोई उपाय नहीं। श्रीवास पंडित कहते हैं, प्रभु ऐसा हुआ, ये दुधारी एक बाबा जो दूध पी के रहते, बहुत सात्विक, सात्विक व्यवहार, सात्विक इनके रहनी, भजन करते, एकांत में रहते हैं, तीव्र वैरागी ऐसे हैं। वो थोड़ा आग्रह किए हैं, हम उनको ले आए हैं। महाप्रभु एकदम अग्निमूर्ति हो गए। दुधारी होने से ही हमको प्राप्त कर लेगा। अरे दुधारी तो बछड़ा भी पी करके, तो बछड़ा तो भी तो दुधारी है, तो हमको प्राप्त कर लेगा। दुधारी का इतना घमंड है, वो दुधारी है, तो गाय के जो बछड़ा है वो तो हमको प्राप्त कर लेगा, वो तो योग्यता उनमें है, वो दुधारी है, है? निकालो यहां से। दुधारी, दुधारी एक अहंकार अभिमान दुधारी है। तो वो जो भक्त था दुधारी, बहुत लज्जित हो गए, लज्जित होकर के रो रहे हैं। श्रीवास पंडित को कहते हैं धन्य है, हमको थोड़ा सा तो सुनने का मिला है, अच्छा है, महाप्रभु ने हमको ये ज्ञान दिया है, ये ज्ञान हमारे लिए बहुत औचित्य था।
ये, ये, ये सुनना चाहिए था। वास्तविक दूध पी करके रहने से क्या भगवत प्रेम प्राप्ति होती है? तो उनके दीनता देख करके फिर महाप्रभु ये तो परीक्षा कर रहे थे, जो देखते हैं वो है, उस उनमें दीनता कितना है। फिर जाके महाप्रभु बोला, बोला उनको, बोला बोला करके फिर आलिंगन दिए। अरे ये दुधारी साधन तप तपस्या, इसका अभिमान नहीं करना है। अभिमानं सुरापानं गौरवं रौरवं समम प्रतिष्ठा सुकरिविष्ठा त्रयं त्यक्ता हरिं भजेत। अगर हरिभजन करना चाहते हो ये तीन को परित्याग करके हरिभजन करना। अभिमान, मैं पंडित कुलीन मानी धनी ज्ञानी, मैं बैरागी, मैं त्यागी, मैं भजनानंदी, ये सब अभिमान, ये सब अभिमान काना कोड़ी कीमत नहीं है ये सब अभिमान का। अभिमानंग सुरापानंग मदिरा पाई, जैसे अपना को क्या समझता है शराब पी करके राजा महाराजा समझने लगता है ना, मदिरा पाई शराब पी के। गौरवंग रौरवंग समम, गौरव बुद्धि ये रौरव नरक के साथ तुलना की है, ये नरक का रास्ता है। प्रतिष्ठा सुखरी विष्ठा, हमको माने गिने चुने, हम बहुत सम्मानीय व्यक्ति हैं, हमारे सम्मान होना चाहिए, सम्मान करने से बड़ा हर्षित होते हैं, थोड़ा सा अपमान होने से बड़ा लज्जित हो जाते हैं, बड़े मुरझा जाते हैं, बहुत दुखी हो जाते हैं। ये अहंकार का ये परिचायक है। किसके अंदर कितना अहंकार है ये परिचय तुम दे सकते हो, तुम जान सकते हो। तुमको सम्मान में तुमको ज्यादा तुमको खुशी होती है तो जानना तुम्हारे भीतर अहंकार है। क्या अपमान करने से तुम मुरझा जाते हो तो जानना ये तुम्हारे अभिमान है। और जो अभिमान शून्य है वो क्या करते हैं, कोई अपमान करता है, मान लो अपमान कर दिया तो वो खुशी हो जाते हैं, आहा ये हमारे मित्र है, देखो ये हमारे दोष देख देख करके हमारे दोष से मुक्त कराने के लिए हमारी निंदा कर रहे हैं, ये कमी हम में है, ओहो हमारे अच्छा मित्र है, आहा वाह वाह वाह, अच्छा प्रसन्न हो जाते हैं, ये हम में तो ये दोष है, हमारे जब निंदा कर रहे हैं जरूर हम में दोष है, नहीं तो हमारी निंदा क्यों करेंगे। तो निराभिमान व्यक्ति जो कृष्ण भक्त जो है ना, वो उसमें दुखी नहीं होते, वो सोचते अच्छा है, ये हमारे प्रेमी है, हमारे मंगलकामी है। इसलिए विवेकानंद एक वाणी में है विवेकानंद, बोले तुम वहां पर ज्यादा जाना, उस स्थान पर जहां तुमको सब कोई निंदा करते हैं, तुमको अपमान करते हैं, तुम तुमको हीन बुद्धि से तुमको देखते हैं, तुम्हारे प्रति हीन धारणा करते हैं, तुमसे प्यार नहीं करते, बोलते ऐसे स्थान पर ज्यादा जाना। बोले क्यों ना, वो ना मार मार करके तुम्हारे अहंकार को नष्ट कर देंगे, तो, तो तुम बहुत जल्दी प्रभु के पास पहुंच जाओगे। तुम्हारा अहंकार जब नष्ट हो जाएगा ना तो बहुत जल्दी पहुंच। हमको वहां पहुंच नहीं क्यों पाते हैं, उसका कारण ही अहंकार। अहंकार इतना भारी है ना, थोड़ा सा अपमान इसमें एकदम मुरझा जाते हैं। किसी ने कुछ कह दिया एकदम सहन कर नहीं पाते, ये अहंकार है ना। हाँ, तो इस तरह से महाप्रभु शिक्षा दे रहे हैं। फिर जाके उनको आदर करके, देखिए थोड़ा प्रसंग क्रम में थोड़ा फिर बोलने की इच्छा हो रही है। तुकाराम था उस समय दक्षिण भारत का बड़ा प्रसिद्ध संत थे। उनका कथा में बहुत सारे भक्त आते थे, क्यों वो तो प्रेमी भक्त था ना, कहते थे हृदय से, यहाँ से कथा कहते कह, कहते थे, वो तो अमृतमय कथा, भाव विभावित होकर के अश्रुधारा बहाते थे और हरि कथा कहते थे। सब भक्त मंडली आते थे, प्रतिदिन उत्तर उत्तर भीड़ बढ़ता ही जाता था। तो एक पंडित था उनके बगल में, वो भी दो चार चेला किए हैं, वो भजन भजन नहीं है, दो चार थोड़ा सा शास्त्र अध्ययन किए हैं, थोड़ा संस्कृत संस्कृत उच्चारण करके सबको इस तरह से बहला फुसला करके दो चार चेला बनाए हैं। तो चेला लोग आते हैं, भजन तो है नहीं, बुद्धि तो प्राकृतिक बुद्धि। चेला को अरे तू क्या लाया है, गुरु सेवा कर, गुरु सेवा कर, हमारे यहाँ ये मकान को इसको बना देना, तेरा तो बहुत पैसा है, गुरु सेवा करने से ही सब भक्ति हो जाती है। ऐसे माने कुछ देव कुछ देव, और हरि कथा नहीं है, इसका निंदा उसका निंदा। तो अपना जो चेला दो चार आते थे वो भी देखते यहाँ आके गुरु के पास आकर के मिलता नहीं है, चलो तुकाराम के वहां जाएंगे, थोड़ा कुछ समय तो थोड़ा हरि कथा श्रवण करेंगे। यहाँ आके तो गुरु जी गुरु जी के पास आते हैं, लेकिन यहाँ तो हाय हाय देव दो और निंदा उसका निंदा उसके। तब वो पंडित देखता है हमारे यहाँ तो कोई आता नहीं है, हमारे चेला लोग आता क्यों नहीं। खबर लिया जो तुकाराम के वहां जाना शुरू कर दिया है।
पहले तो तुकाराम के ऊपर बहुत जलते थे, जे कुछ जानता है कि टुटका मुटका, ये मनुष्य को बुरा बना करके अपना भीड़ जमा लेते हैं, भीड़ कर लेते हैं, इसको संग्रह कर लेते हैं, कुछ जानते हैं तंत्र मंत्र। हाँ, अपना चेला लोग जब वहां जाना शुरू कर दिया तो उनका छाती जल गया, छाती जल गया। जो आप हम तुका को छोड़ेंगे नहीं, तुका हमारा चेला को बहला फुसला करके, और तुका जानता भी नहीं है कौन आया कौन गया, उन्हें मतलब ही नहीं है, वो तो प्रेम से हरि कथा कीर्तन करते हैं, कौन आया कौन गया कोई मतलब नहीं। और वो सोचते हैं हमारे चेला को भी बहला फुसला करके अपना कर लिया है। इतना गुस्सा आया, अपना चेला को तो बहला फुसला करके अपना पार्टी में ले लिया। एक दिन बामूर का कांटा वाला डाली लेकर के संध्या के समय ठहरा है, कहीं तो आ रहे थे, बेदाम पिटाई, बेदाम पिटाई, वो कांटा बामुर का कांटा ना शरीर में चारों ओर एकदम बीत गया। हाँ, मारते मारते एकदम अचेत होके गिर गया तुकाराम। फिर जब होश आया तो देखते शरीर में से कांटा बीत गया। बहुत कष्ट करके सब एक एक कांटा उठाया, लेकिन मन में प्रश्न आया, ये ब्राह्मण हमको मारा क्यों? ब्राह्मण मारा क्यों? भाई ये तो पागल नहीं है, ये तो पंडित है, ये तो ज्ञानी है, ये तो ब्राह्मण है, तो हमको मारा क्यों? ना हम तो कभी स्वज्ञान तो कभी उनके विरुद्धाचरण किया नहीं, तो ये हमको मारा क्यों? पागल तो है नहीं। तो विचार करने लगे तो क्या कारण हो सकता है? तो कारण जब विचार में कोई आया नहीं, कारण है नहीं। ओ जरूर हमने इनके चित्त को दुखाया, हमको हमको ज्ञान नहीं है, हम जानते नहीं है, कारण तो हम ही है, नहीं तो हमको मारेगा क्यों? कोई किसी को मारता है जरूर वो कुछ उनका आचरण से, व्यवहार से कोई कारणवश बहुत दुखी जब हो जाता है या क्रोधित हो जाता है भी जाकर मारता है। तो ऐसे ही हमारे कोई कारण जो हम जान नहीं पाते हैं, हम जानते नहीं हैं, तो कारण तो हम ही है, नहीं तो हमको मारेगा क्यों? तो दोष तो हमारा ही है। देखिए देखिए संत का विचार, जब ये इतना क्रोधित हो गया जो हमको इस तरह से बुरी तरह से हमको पीटा, तो कारण क्या है? कारण जरूर हमने कोई गलती हो गया है जिस कारण वो ब्राह्मण दुखी हो गया। हाँ हाँ, तब तो हमारा भजन होगा नहीं, तब तो प्रभु हमको कृपा नहीं करेंगे, ब्राह्मण को हमने दुखी कर दिया, ब्राह्मण को इतना क्रोधित कर दिया, हाय हाय हमारा गति देखो उल्टा।
हाँ, भक्त के व्यवहार देखो, विचार देखो, है ना। तो मैं क्या करूं, चलो चलो ब्राह्मण का बस क्षमा मांगने के लिए चलो, पाम पकड़ के कैसे भी हो उनके क्षमा मांगेंगे। और तो ब्राह्मण भी घर आकर के तो बहुत अपराध तो हो ही गया, भीतर में जलन शुरू हो गया, जैसे आग में पजा रहा है ऐसे एकदम अग्नि में, क्योंकि अपराध हो गया ना, वैष्णव अपराध से अत्यंत कष्टदायक होता है, भीतर में अंतर्दाह पैदा हो जाता है। समझ गया जो हमसे बहुत भारी भूल हो गया, हमने इस तरह से प्रहार करना उचित नहीं है, हमने बहुत गलती किया है, तो काल चलो, काल जा करके थोड़ा सा मिटा लेंगे। इतना में रात दो बजे, रात्रि निद्रा नहीं, तुकाराम जा करके रोना शुरू कर दिए है उनके दरवाजे के पास। अरे इतना रात को कौन रोता है हमारे द्वार पर? वो ब्राह्मण बोलता कौन है, कौन है भाई? वो भी सोया नहीं रात भर, क्योंकि वो तो अपराध किया है ना, जलन हो रहा था। मैं तू का हूं। अरे तू का, तू का? दरवाजा खोल के देखा है तुकाराम रो रहा है। और आते ही पाम पकड़ लिए ब्राह्मण का। जी आप हमको बता दीजिए, हम हमसे क्या गलती हो गया, किस कारण आप इतना क्रोधित हो गए हमारे ऊपर, हमारे कौन से व्यवहार के कारण? बस आप कह दीजिए, मैं प्रतिज्ञा करता हूं जीवन में कभी ऐसा अपराध हम करेंगे नहीं। क्या बस हमको पता नहीं, आप थोड़ा बता दीजिए, हम अपने को शोधन कर लेंगे, हमको इस शोधन शोधित करने का हमको मौका दीजिए। बस रोना शुरू कर। तब देखा अरे ये तो महान संत है, इसको हमने इस तरह से मारा। फिर वो भी पाँव पकड़ लिया, तू का का तू का भाई, तू हमको बचा ले, हमने जो अपराध किया ना, हमारे नरक में भी हमारा गति नहीं होगी, तू हमको क्षमा कर दे, तेरी क्षमा बिना हमारी गति नहीं होगी, नरक में हमारे लिए स्थान नहीं। हमने ऐसे महत पुरुष को इस तरह से व्यथित कर दिया, अब देखते हैं तू तो संत है, नहीं तो देख हमने प्रहार किया, तू हमसे क्षमा मांग रहा है। यह है संत, इसको कहते हैं संत। संत जो शांत हो गया वो संत, हाँ। जो साधा सो साधु, इंद्रियों को साधन कर लिया साधु, तो वो जाकर के वो भी तुकाराम के वहां फिर जाकर के तुकाराम के सानिध्य में रहकर वो भी परम संत हो गए हैं ना। तो ये बात है ना, साधु संग में ऐसा होता है। लेकिन अभिमान, ये अभिमानी जीव का कोई गति नहीं। तो वो जो आए थे रघुनाथ भट्ट के साथ, वो तो ऐसे ही रह गया, कोई मंगल तो हुआ नहीं, महाप्रभु प्रसन्न हुए नहीं उन पर। उसके बाद आठ महीना गोपाल भट्ट गोस्वामी रहे महाप्रभु के सान्निध्य में जगन्नाथपुरी में। उसके बाद महाप्रभु फिर आदेश किए हैं जे रघुनाथ अभी तुम्हारे माता पिता है, तुमको जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। जब तक माता पिता है तब तक माता पिता का सेवा करो, इनके देहांत के बाद फिर तुम चले आना, फिर हम देख लेंगे, अभी तुमको जाना। रघुनाथ सुन करके तो जैसे वज्र प्रहार हो गया, हम आए हैं महाप्रभु के सान्निध्य में रहेंगे और महाप्रभु ये क्या कह रहे हैं, तो फिर संसार में जाओ। लेकिन महाप्रभु का आदेश पालन करना जरूरी है। बहुत रोए, बहुत रोए। महाप्रभु फिर बहुत आशीर्वाद किए, रघुनाथ तुम कष्ट नहीं पाना, ये ऐसा करना पड़ता है। भक्ति मार्ग ऐसा ही है, माता पिता की सेवा, माता पिता की प्रसन्नता, ये बहुत जरूरी है। जब तक माता पिता है तब तक माता पिता की सेवा करनी जरूरी है। तो इस तरह से बड़े कष्ट के साथ रोते रोते रघुनाथ दास, रघुनाथ भट्ट फिर चले गए हैं काशीपुरी में। काशीपुरी में जा करके फिर माता पिता के सेवा में एकदम तत्पर कई साल वहाँ रहे। फिर माता पिता जब अंतर्धान हो गए तब रघुनाथ भट्ट फिर आए हैं महाप्रभु के प्रेम सान्निध्य में। फिर जा करके वहाँ से ही उनकी छुट्टी, फिर महाप्रभु उनको कृपा करके उनको एक माला प्रदान किए हैं। वो माला दिए हैं, ये माला लो तुम रघुनाथ। वो माला महाप्रभु के कृपा प्रसाद प्राप्त करके रघुनाथ भट्ट चले आए हैं वृंदावन में। यह हमारे षड गोस्वामी का एक जन रघुनाथ भट्ट, रूप सनातन भट्ट रघुनाथ, ये भट्ट रघुनाथ, श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ, ये भट्ट रघुनाथ है ना, इनके जीवन चरित्र। तो महाप्रभु इस तरह से भक्त को परम कृपा करके भक्त वत्सल भगवान फिर विराजमान है नीलाचल में। फिर काल हम लोग आगे चलेंगे, आज की कथा में विश्राम, फिर महाप्रभु की कृपा होने से फिर काल हम लोग फिर आगे चलेंगे। जय जय राधे।
Subscribe to our YouTube channel. Thank you.